हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके सामने मोटरोला G Turbo Edition का Android 6 अपग्रेड लाया हूँ जो मर्शमेलो है अकर हम सेटिंग में जाके देखते हैं तो हमें दिखता है कि मैंने अपने फोन का अपग्रेड किया हुआ है Android 6.0.1 में जो Android मर्शमेलो है अलाकि Android 7 भी आ चुका है बट Motorola ने अभी इस फोन में यह अपग्रेड नहीं दिया हुआ है Android 6 में अपग्रेड करने के बाद एक नया फीचर एड़ हुआ है अबाउट फोन में जो की hardware information का है hardware information में बस आपकी RAM size, ROM size, display, etc. version का पता लगता है Android 6 ने बहुत से नहीं फीचर एड़ किये है जैसकी storage and USB का feature एड़ किया हुआ है अगर हम इस पर टैप करते है तो हमें दिखता है अपने internal और actionable storage के बारे में अगर आपने कोई actionable storage यूज कर रखा है तो हमें यहां दिख जाता है जैसकी हमें दिख रहा है कि internal storage 11.81 GB प्रोवाइड करता है 16 GB में से और Android operating system के लिए 4 GB reserved करा हुआ है एक नए feature और एड़ हुआ है memory का अगर हम memory में जाते हैं तो हमें अपनी RAM के performance के बारे में पता लगता है जैसके हमारी total memory 1.9 GB है उसमें से free 8.3 6 MB है अगर हम battery में जाते हैं तो अगर हम यहां three dots पे click करते हैं तो हमें यहां दिखता है battery optimization का है यह एक नए features add किया हुआ है Android 6 में हलाकि Android 5 में यह features नहीं था अगर हम display में जाके देखते हैं तो यहां एक और नए feature add है press power button twice for camera अगर हम power button को दो बार tap करते हैं तो हमारा camera open हो जाता है और कुछ खास नए चीज नहीं दी हुई है और main एक चीज system UI tuner की दी हुई है अगर हम यहां जाके system के icon को tap करे रहते हैं 2 second तक 2-3 second तक तो हमें यहां दिखता है कि UI tuner has been added to setting अगर हम last में जाते हैं तो हमें यहां एक option दिखता है system UI tuner क्लिक करते है got it हमें यहां बहुत से options दिखते हैं जिसकी quick setting status bar show mweb percentage battery percentage अगर हम इसको on कर देते हैं तो हमें यहां दिखता है battery percentage show हो रही है battery icon पे मैं इसे disable कर देता हूं अगर हम quick setting जाते हैं तो हम यहां देखते हैं कि यह notification जो यहां है same as it is यहां होगा हम इसको अपने हिसाब से change भी कर सकते हैं हलाकि मैं इसे change नहीं कर रहा हूं एक feature है status bar अगर हम किसी चीज को status bar पे नहीं देखना चाहते हैं तो हम इसे यहां off कर सकते हैं मैं इसे on कर देता हूं अगर हम यह feature अच्छा नहीं लगता है तो हम इसे disable भी कर सकते हैं disable same as it is वैसे ही है हम इस पर tap करना है 3-4 second तक and then remove तो एक message चप जाता है remove UI tuner हम इसे remove कर देना है main android 6 में battery की problem है battery बहुत जल्दी जाती है अगर मैं 4G net यूज करता हूं या wifi यूज करता हूं इसलिए android 6 में बस एक main problem है जो कि यह battery और वैसे performance तो सही है कभी hang नहीं होता बस scrolling का vertical android 5 में horizontal change कर सकते था इस में vertical scrolling है thanks for watching this video क्वी और आई दो जो किए बस बस एका थ SEE क्वी इसक एक आप एक remains